ना दिनायक जय है भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंधु गुजिरात मराठा द्राविडवुद। क्या हो गए रे इस जनेरेशन को? कौन सा साप सूंग लिए आरे तुम लोगों को? और ये टिक टॉक मेरे को समझ में नहीं आता है। खुले आम हमारे नैशनल एंथेम को ये लरकी बैजज़त कर रही है। मिडल फिंगर दिखा के क्या प्रूफ क्या करना चाहते हैं रहो तुम लोग? हो क्या गया है इस जनेरेशन को हो क्या गया है? पागल कहा? पच्पन से जो एंथम सुनके रॉम्टे खरे हो जाते हैं यार। पूस्बंज आ जाता है। हिंदुस्तानी होने का फकर होता है कि हम हिंदुस्तानी है। और ये आज कल के 12-13 साल के लरके लरकिया ये क्या कर रह रहे ये लोग? फिर भी तुम लोग का खूल नहीं खुलता रहे नहीं मन करता रहे इस टिक टॉक को अनिस्टॉल कर दे इसको प्ले स्टोर से हटा दे बैंड कर दे इसको इंडिया में? अभी तक खूल नहीं खुला भे तुम लोगों का? और कितना अपने देश को नीचे गिरते हुए देखो गए? और कितना अपने देश को नीचे गिरते हुए देखो गए तुम लोग? कब खूलेगा तुमारे दिमाग का? मतलब जो लॉक है दिमाग कब खूलेगा तुम लोग का? मैं अब भी भी बोल सकता और चैलेंज देखे 70% लोगों ने TikTok अनिस्टल नहीं किया और सला करेगा भी नहीं इसके बाद भी नहीं करेगा होने देगा देश को बेजजत होने देगा और बोलता है हिंदुस्तानी भाव गाली देता है बे इनलोग को गाली देता है ये जैसे लोग ये बच्चे कितने सार की होगी बच्चे ममी पापा क्या सिखाता है रहे इनलोग को डूपके मर जाना जाए ऐसे माबाप को डूपके मर जाओ तुम लोग साले मर जाओ अपने बच्ची को नैशनल एंथम की रिस्पेक्ट करना नहीं सिखाया तुम लोगों ने डूप के मर जाओ साले मर जाओ इसके बाद भी अगर तुम लोगों ने टिक टॉक अनिस्टॉन लेकिया और उसको प्ले स्टोर से बैन नहीं करवाया तो अपने आपको हिंदुस्तानी मत बोलो बे इंडियन मत बोलो अपने आपको भाग जाओ इस देश से भाग जाओ इस देश से भाग जाओ आप लोग यह देश तुम लोगों का नहीं है like followers likes followers likes followers ये सब के लिए अगर हिंदुस्तानी अपने हिंदुस्तान को गिरते हुए देखो गय से निकल जाओ इस दुनिया से यार इस देश से निकल जाओ तुम लोग बस यही कहना है मेरे को ची अजब किस बाहब कि सब्सक्तब छो जो कि अजब कि एग डिपर रिगी कर बाहब कि जब कर दो बाहब कि फ्सक्तरी बाहब